हमारे विशेष कार्यक्रम हम तो पूछेंगे में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिलेश मिश्र और आज हम बातचीत कर रहे हैं भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत जी से। राकेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। राकेश जी, आज देश भर में किसान जो है आंदोलित है। सवाल उठाए जा रहे हैं कि जिस वक्त उसे अपने खेत में रहना चाहिए था वो सड़कों पे है और इसके पीछे कहीं न कहीं कांग्रेस का हाथ है, राजनीतिक हाथ है पूरे आंदोलन के पीछे।
ये तो गलत है सरासरी कि कोई पॉलिटिकल पार्टी के कहने से और किसान आंदोलन करेगा। उनके पास में हर पॉलिटिकल पार्टी के पास में अपना संगठन है, अगर उसको आंदोलन करवाना होगा तो उससे करवाएगा। ये तो नॉन पॉलिटिकल संगठन है और ये पूर्ण रूप से जब किसानों की समस्याएं होती है, ये एक बड़ी समस्या है जो तीन बिल आई है, तो उसके अगेंस्ट में ये आंदोलन है। इसमें पॉलिटिकल पार्टी का कोई वो नहीं है। कुछ पॉलिटिकल पार्टी ये होगी जो विपक्ष में है कि अगर सरकार अत्याचार करेगी तो वे आवाज उठाते हैं अपने हाउस में, उसमें तो ये वो है, ये मानते हैं कि जी हमारे खिलाफ ये मूवमेंट है, हमारे उसमें सरकार के खिलाफ तो मूवमेंट होंगे। अब अत्याचार होगा तो पॉलिटिकल पार्टी भी कहेंगे, विपक्ष भी कहेगा, हाउस में भी तो कहते हैं, तो सड़क पे भी कह रहे हैं। तो लेकिन सपोर्ट किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की इस मूवमेंट को नहीं है।
नहीं, सवाल ये उठता है राकेश जी कि महाराष्ट्र में प्रतिदिन ग्यारह किसान आत्महत्या करता है, वहां पे आंदोलन नहीं होता है। देश में सबसे समृद्ध माना जाता है पंजाब का किसान, चूंकि वहां पे विरोधी सरकार है, बीजेपी के मुखालफत की सरकार है, और वहां का किसान आंदोलन करे तो बात इसलिए तो आरोप लगते हैं आपके ऊपर ना कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मोटिवेशन है।
नहीं, मोटिवेशन कुछ नहीं। जहां तक आपने महाराष्ट्र की बात करी, महाराष्ट्र में एक बड़ा किसान मूवमेंट वहां पे मूवमेंट था वहां पे, और जब शरद जोशी जी उसके लीडर थे वहां पे, और सबसे पहले देश में महाराष्ट्र का ही किसान आंदोलन खड़ा हुआ, वहां पे संगठन जो था वो खड़ा हुआ। लेकिन जैसे ही Sharad Joshi ji pro multinational company हुई है उनकी बात पे वो करने लगे, तो फिर पूरा का पूरा वहां पे किसान आंदोलन खत्म हो गया था। आज वहां पे कोई आंदोलन की ज्यादा बात नहीं करते, कोई उस तरह का लीडरशिप वहां पे है नहीं, क्योंकि जो लीडर था जिसमें जनता विश्वास करती थी वो कंपनी के पक्ष में चले गए। और आज यही हालात है कि वहां पे आंदोलन नहीं है और किसान आत्महत्याएं वहां पे ज्यादा करते हैं।
जब कृषि मंत्री आपको वार्ता के लिए बुला रहे हैं, कह रहे हैं आइए हम एक टेबल पे बैठ के बातचीत कर लेते हैं, तीन तारीख को वक्त दे रहे हैं, तो फिर ये आंदोलन नहीं लगता है कि आप मामले को समाधान के बजाय उसे उलझाना चाहते हैं, सुलझाना चाहते ही नहीं आप?
मतलब लाखों लोग दिल्ली की तरफ कूच कर रहा है और वे कह रहे हैं कि हम तीन तारीख में बात करेंगे, वे आज बात क्यों नहीं करते?
आज वे बात इसलिए नहीं करते कि जो प्रधानमंत्री जी हैं वे पाँच छह दिन के लिए बाहर जा रहे हैं, जो हमको जानकारी मिली है। तो जो देश का प्रधानमंत्री किसान उसके दरवाजे पर आया है और देश का प्रधानमंत्री बाहर जा रहा हो, तो उनको ये तो है नहीं कि वो किसानों से हमदर्दी उनको है। किसानों पर तो उन्होंने फोर्स लगा रखी है कि लाठियां चलाओ और इनको घेरो। तो भाई जब वे आ जाएंगे तो जब बात कर लेंगे। क्या पिछले सात साल में प्रधानमंत्री ने किसानों से बात करी? कभी किसी संगठन से मिले? तो ये इनका किसानों के प्रति क्या इनका व्यवहार है, ये पूर्ण रूप से दिखाई देता है।
सर, आपकी लड़ाई क्या है? सिर्फ एमएसपी को लेकर के है कि आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की भी लड़ाई लड़ते हैं, और जो आपके तमाम जो पुराने मुद्दे चले आ रहे हैं, तमाम फसलों को एमएसपी में शामिल करने की मांग को है, तो असली लड़ाई क्या है? आप सबसे की पॉइंट आपका क्या है?
अगर एक सवाल हमारा ये कर दे, उसी में सारे सवाल निहित हो जाते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ का एक फार्मूला है टिकैत साहब का, ये उसको लागू कर दे। उस टाइम पे टीचर जो था, सरकारी प्राइमरी टीचर, उसकी सत्तर रुपया सैलरी थी। और उन्नीस सौ सड़सठ में गेहूं की खरीद इन्होंने पहली बार शुरू करी, लेवी लगाई, हमने उसी को आधार मान लिया, केंद्र बिंदु। छिहत्तर रुपये पर क्विंटल सरकार ने ही हमको पैसे दिए और टीचर को भी सरकार पैसे देती थी। एक टीचर एक महीने में एक क्विंटल गेहूं नहीं खरीद सकता था। भट्टे की जो ब्रिक्स आती थी, जो ईंट आती थी, वो तीस हजार रुपये की, तीस रुपये की एक हजार ईंट आती थी। एक क्विंटल गेहूं में हम ढाई हजार ईंट खरीद सकते थे। आज भी वो फार्मूला लागू कर दो। आज सैलरी होगी, जो टीचर की सैलरी है वो आज साठ सत्तर हजार रुपये के आसपास है। गेहूं का रेट दो हजार रुपये है, आप उसको कैलकुलेशन कर लो तो कितना बैठता है गेहूं का रेट। हमारा जो फार्मूला था वो फार्मूला किसान के वहां पे फार्मूला नहीं लगा, दूसरे चीजों के रेट बढ़े। किसान तो परचेजिंग भी करता है ना, वो जब मार्केट में जाता है अपना अनाज बेच के तो क्या खरीदता है। हमारी यही लड़ाई है, हमारी लड़ाई मेन भाव की लड़ाई है। फिर एक यहाँ पे कमेटी बनी, उसने एक रिपोर्ट दी कि हर फसलों का मिनिमम सपोर्ट प्राइस होना चाहिए, इससे कम पर अगर खरीद होगी तो किसान को बहुत ज्यादा नुकसान हो गया। हम वही तो बात कर रहे कि जो आपने कहा है मिनिमम सपोर्ट प्राइस की बात करी है, आप उसको लागू कर दो, हमको लिखित में एक दस्तावेज दे दो, हमें भी सहूलियत हो जाएगी कि कोई भी देश में व्यापार करेगा इसके नीचे पर खरीद नहीं करेगा। सरकार बीच से हट जाओ भाई। सरकार तो ये कहते हैं कि हम तो खरीद कर,
नहीं, वो तो कह रही, सरकार तो कह रही है, प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हम खरीदेंगे, कृषि मंत्री कह रहे हैं, तो और कितना बड़ा आपको आश्वासन चाहिए? जब प्रधानमंत्री ने कह दिया, कृषि मंत्री ने कह दिया, और किस पे आप विश्वास करेंगे?
जब वो तो नहीं रहा, पूरा आठ सौ रुपये क्विंटल में धान की खरीद हो रही है, तो कहाँ गए प्रधानमंत्री जी, कहाँ गए हमारे उत्तर प्रदेश के या वहाँ के मुख्यमंत्री? वो तो खरीद हो रही है ना अभी हाल में, धान की 800 से 1100 रुपये में खरीद हो रही, और पूरा व्यापारी जो बिचौलवा कहते थे उन कंपनियों ने ही हमको लूट लिया। सरकार देखती रही, सरकार के जो तांत्रिक व्यवस्था है इनकी, जो अधिकारी सरकारी लोग वहां के एमपी एमएलए, उनके बीच में लूट लिया किसान को, अब नहीं बचा पा रही। हम कह रहे कि लिखित में दे दो, व्यापारी से हम अपने आप भुगत लेंगे, आप लिखित में एक दस्तावेज तो दे दो हमको, भाई हमको देना होगा दे देंगे, नहीं देना होगा हम नहीं देंगे, लेकिन सरकार को ये देना पड़ेगा।
नहीं, आप भी जानते हैं राकेश जी की कोई भी सरकार पूरी जितना उत्पादन है उसको खरीद नहीं सकती, खरीद मिलेगी तो भंडारण नहीं कर सकती है। तो एमएसपी तो इसलिए है कि मार्केट में रेट बढ़ जाए, आप भी जानते हैं, तो सरकारें खरीद तो सकती नहीं।
हम कहाँ कह रहे कि सरकार खरीदे, हम तो कह रहे कि आप बना दो, उसको दे दो, व्यापारी नाम को लूटे। और व्यापारी में भी हमारी सहमति बन रही कि मुझे तो आठ सौ रुपये में देना है और वो दे दो, लेकिन
अच्छा, आप ठीक है, आप कहते हैं कि एमएसपी सरकार ने घोषित कर रखी है और एमएसपी पे आपको भुगतान नहीं मिल रहा है, तो मान लीजिए व्यापारियों के लिए भी सरकार इसी तरह कर देगी, तो आज आप गेहूँ धान बेच रहे हैं ना आठ सौ रुपए क्विंटल, तो आप फिर कल भी बेचेंगे, चाहे घोषित होने न होने से फर्क क्या पड़ने वाला है।
आप कर देना चाहिए ना सरकार को, ये करो, हम बेचे ना बेचे, लेकिन सरकार तो हमको एक दस्तावेज दे देना लिख के कि इससे कम पे खरीद नहीं होगी, हम अगर बेचना हम बेच लें,
वो मैं कह रहा हूँ, अभी तो सरकार ने एक लिख के दिया है, उससे नहीं, जो एमएसपी जो सरकारी खरीद हो रही है जो है, उसके बावजूद आप मार्केट में बेच रहे हैं ना सस्ते दामों में, तो अगर लिख के भी दे देती है तो क्या खाली लिखने से समस्या खत्म हो जाएगी राकेश जी?
हो जाएगी, हो जाएगी।
कैसे?
उससे ये हो जाएगा जब ये होगा कि आपराधिक मुकदमे उसके ऊपर दर्ज होंगे, अगर इससे कम पे कोई भी व्यापारी खरीद करेगा तो उसके खिलाफ आपराधिक मुकदमे होंगे, उसको सजा होगी, ये कानून ये बनाए, वो खरीदेगा ही नहीं। भाई व्यापारी है खरीद रहा, सेलर वाले हैं, ब्याज सस्ते में खरीद कर फिर महंगे में चावल बेच रहे अस्सी रुपये किलो में, तो क्यों खरीद रहे? कोई तो देश में कंट्रोलिंग सिस्टम होगा, सरकारें हैं, कोई तो काम करेगी। या सरकारें सिर्फ ये है कि जनता वोट दे दे हमको और हम इनको लुटाई भी करवावे, तो ये नहीं चलेगा और इनको ये पूर्ण रूप से कानून में संशोधन करना पड़ेगा।
कृषि मंत्री जी कह रहे हैं कि जो भी बातें कहनी हो बातचीत से समाधान करने को हम तैयार हैं। किसान संगठन कई बार ब्लैकमेल पे उतारू हो जाते हैं और आपको लगता है कि किसान संगठनों को भी सोचना होगा, आत्मचिंतन करना होगा, जो तमाम मुद्दों को लड़ लेकर के वो जिस तरह से लड़ाई लड़ते हैं, जिस अंजाम तक पहुंच जाते हैं, वो उचित है?
नहीं, अच्छा क्या करा जाए, जिन किसानों को खेतों में रहना चाहिए था आज वो किसान सड़कों के ऊपर है, तो ये सरकार पूर्ण रूप से फेलियर है। और जहां तक ये पंजाब और हरियाणा की बात करते हैं, पंजाब और हरियाणा का किसान तो जागरूक है बहुत, वो तो वहां का तो किसान सत्ता को पलटता है।
अगर उसके पक्ष की सरकार नहीं आएगी तो वो पलट देगा, दूसरी सरकार को लेकर आ जाएगा। आज वो किसान सबसे ज़्यादा आंदोलन कर रहा है क्योंकि उनको पता है कि उनकी फसलें एमएसपी पर खरीद होती थी और वो बंद हो जाएगी, व्यापारी वहाँ पर घुस जाएंगे और बहुत बड़ा सिस्टम इनका बना है। पूरा उत्तर प्रदेश और बिहार का धान हरियाणा और पंजाब जा रहा है आज भी। तो उनका जो व्यापारी, जो उनके सेटिंग है पूर्ण रूप से, वे वहाँ से आठ सौ रुपये में खरीदते हैं, यहाँ पे सरकारी भाव पर बेचते हैं। अगर पूरे देश में ये लागू हो, जहाँ जहाँ पे भी जो फसलें हैं उनको सरकार खरीद करे, सरकार खरीद नहीं कर रही तो जो व्यापारी है वो अगर खरीद कर रहा है तो वो भी उसी रेट में खरीद करे।
ठीक है, अच्छा अच्छा ठीक है। राकेश जी, आपको क्या लगता है कि सरकार की क्या व्यवस्था है, क्यों नहीं कर पा रही ये काम?
ये जो उद्योगपति हैं उनको बेनिफिट कैसे मिलेगा? अब अगर कोई भी चावल की बड़ी कंपनी है, वो अगर काम कर रही है, वो खरीद करेगी, अगर उसको आज अट्ठारह अट्ठारह सौ रुपये में खरीदना पड़े, वो सरकार से अगर अट्ठारह सौ रुपये में लेगी और आठ सौ रुपये में खरीदेगी तो उसको एक हज़ार रुपये का बेनिफिट हो गया। तो ये है कि वो सस्ते में खरीद लो किसान से। और ये पूरा एक गैंग है इनका बना हुआ, बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं इनका गैंग बना हुआ। उन्होंने कहा कि नहीं हमें खरीदा नहीं, हमने तो रेट ये कर दिया। तो इनको व्यापारी, जो छोटा व्यापारी इनके पीछे लगा हुआ है, वो सस्ते में खरीद के इनको देता रहेगा, ये पूरा उसको स्टॉक होल्डिंग करेंगे। और अभी तो जो नए कानून में है, स्टॉक होल्डिंग जो कैपेसिटी होगी उसको भी आप इन्होंने फ्री कर दिया कि आप कितना भी खरीदो और यहाँ पे जमाखोरी करो और फिर महंगे रेट में आम जनता को बेचो, इससे तो और ज़्यादा बेनिफिट होगा इनको। ये भी एक हटाना पड़ेगा कि स्टॉक वो कितना रखेगा, नहीं तो बड़े बड़े पैसे वाले हैं सब एग्री बिजनेस में आ गए। हमने तो अब की बार देखा कि जैसे ही ये लॉकडाउन लगा और उसमें बहुत व्यापार लोगों के बंद हुए, उन्होंने तुरंत शिफ्ट कर दिया। वे सारे के सारे बिजनेसमैन एग्री बिजनेस में आ गए, उनने एफपीओ बना रखे हैं और एफपीओ को सरकार पैसे दे रही है, किसान को तो पैसे दे नहीं रही। किसान को लूटने का एक बहुत बड़ा साधन सरकारों ने बना कर दे दिया है।
वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो राकेश टिकैत जी से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर किसान हितों की लड़ाई लड़ने वाले सारे संगठन एक मंच पे क्यों नहीं आते। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। हम बातचीत कर रहे हैं राकेश टिकैत जी से। राकेश जी, किसान संगठन जो हैं वो एक मंच पे क्यों नहीं आ पाते हैं? किसी के अलग राग है, कोई अलग सुर में गा रहा है। लड़ाई जब एक लड़ रहे हैं तो एक मंच पे क्यों नहीं आते आप?
हम अगर ये कहने लगे कि जितनी पॉलिटिकल पार्टी हैं ये सबको ख़त्म करके एक नेशनल पार्टी देश में बन जाए तो क्या बन सकती है? ये अलग अलग विचारधारा है, लोगों के विचार से उत्पन्न ये चीज़ें होती है और कोई किसी बात से सहमत नहीं होता।
मैं इस लीडर से सहमत नहीं, उसने एक अलग अपना संगठन बना लिया, ये है। लेकिन जो कोज है, जो सोच है, जो विचार है और जो आंदोलन की रूपरेखा है, वो सरकार के खिलाफ सब लोग एक मंथ हैं। एमएसपी पे पूरे देश का किसान संगठन, पूरे देश के किसान, वो सब पूर्ण रूप से एक ही सवाल पर लोग दिल्ली के चारों तरफ आ चुके हैं।
राकेश जी, जब सरकारें बदलती रही हैं, कांग्रेस का भी अपना किसान का संगठन है, भारतीय जनता पार्टी का किसान का संगठन है, जो आप मुद्दे उठाते हैं, सरकार जब कांग्रेस की होती है तो उनको ये मुद्दे बेमानी लगते हैं और आज वो विपक्ष में है तो बीजेपी को ये मुद्दे बेमानी लग रहे हैं। आपको क्या लगता है किसान को एक वोट बैंक के रूप में यूज किया जाता है, उनको सिर्फ वोट बैंक ही समझा जा रहा है आज भी राजनीतिक दलों द्वारा?
देखो, पॉलिटिकल पार्टी को वोट कहाँ से मिलेगी, कौन सा बयान देकर मिलेगी, क्या काम करने से मिलेगी, उनका काम वोट से है, देश की समस्याओं से नहीं है। जब विपक्ष में होते हैं तो वो कहते हैं कि साढ़े चार सौ रुपये तो गन्ने का रेट भी लगा जी, भुगतान तुरंत होगा जी, आलू का ये रेट रहेगा जी, हम पॉलिसी बनाएंगे जी। जैसे ही वे सरकार में आ जाएंगे फिर वे कहते हैं जी विपक्ष दूसरी चीज है और सरकार चलाना दूसरी चीज है, ये तो पार्टी का बयान था। भाई इन्हीं लोगों ने कहा है ना, जब बीजेपी के लोग थे, जब इन्होंने बयान दिए और कहा कि हम ये काम करेंगे, उन्होंने कहा जी वो तो पूर्ण रूप से तो एजेंडे में था जी, वो तो जब ये तो पार्टी का बयान था जी, वो थे ठीक, ये सरकार का तो था नहीं। तो हमने ये कहा है कि नेशनल एग्रीकल्चर पॉलिसी देश में बने, वो 25 साल की पूरा तैयार हो। जैसे हम डिजाइनिंग करते हैं किसी भी शहर का, हमने ये कहा कि एग्रीकल्चर कैबिनेट बननी चाहिए एक, उसमें 18 मंत्रालय आएंगे, वे एक जगह बैठ के और किसान की पॉलिसी बनाएं, जब किसान के भाग्य का फैसला हो सकता है। नरेंद्र सिंह तोमर के हाथ में कुछ नहीं है, ना उनके उसमें कुछ है। क्या फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री उनके हाथ में है, रेलवे मंत्रालय उनके हाथ में है?
तो आप चाहते हैं कि किसान कैबिनेट एक बन जाए जिसमें किसान से संबंधित सारी चीजें आ जाए, चाहे फर्टिलाइजर हो, चाहे सिंचाई हो, चाहे पेयजल हो, सारी चीजों का मंडी भी आ जाए, उसमें आयात निर्यात भी आ जाए। हाँ,
जैसे मक्का मंगवाई, विदेश मंत्रालय ने मक्का बाहर से मंगवा ली। अभी <clears throat> उनको ये नहीं पता था कि पोल्ट्री फार्म सब बंद हैं। हमारे देश में यहाँ से दिल्ली के नजदीक से लगाकर पूरे बिहार तक मक्का पैदा होती है। मक्का का किसान मर गया, छह सौ रुपये में हमारे देश के किसान ने छह सौ रुपये क्विंटल मक्का बेची और इन्होंने मक्का बाहर से मंगा ली। क्या करना था, क्योंकि विदेश मंत्रालय है, दिल्ली में बैठे हुए हैं, चमकीली कोठी में बैठे, कागजों पे बैठ के किसान के भाग्य का फैसला करते हैं। तो यही हाला होगा किसान का।
अच्छा राकेश जी, आप तो लंबे समय से सरकारों को आते जाते देखा है, कांग्रेस को, प्रदेशों में सरकारें, भाजपा को, आपको क्या लगता है कि वास्तव में किसान के हितों की चिंता किसी को है या सत्ता में आते ही चश्मा बदल जाता है?
हमारे बड़े पॉलिटिशियनों से बात हुई सरकार में, तो उन्होंने कहा जी जब विपक्ष में रहते हैं तो दूसरी चीज होती है, जब सरकार बन जाती है तो पार्टी से अलग काम करते हैं। वो तो बयान हमारे पार्टी के होते हैं। जब सरकार आती है तो सरकार का तो सिस्टम सब एक है, जब गाड़ियां वही हैं, ड्राइवर वही हैं, फाइल वही है, वर्कर वही है, तो सारी चीज वही है, तो पॉलिसी भी वही है। पॉलिसी कहाँ चेंज कर देंगे, सब कुछ वही है। हमको पॉलिसी चेंज करनी पड़ेगी। पॉलिसी जिस पार्टी की सरकार हो वे पार्टी मिलके और विपक्ष के साथ भी मिलके पॉलिसी में चेंजिंग करना पड़ेगा, जब ही हमारे देश के किसानों का, गांव का, गरीब का उद्धार हो सकता है। इस तरह के सरकारी संगठन जरूर देश में
नहीं तो ये मतलब क्या आपसी मतभेद हो जाता है संगठनों में?
नहीं, मतभेद नहीं, नहीं कोई मतभेद नहीं होता।
जब किसान की बात कर रहे हैं, हाँ, उनका कहना है बहुत बड़े साढ़े तीन सौ से ज्यादा संगठन हैं और उसमें बहुत बड़ी संख्या में किसान संगठनों का समर्थन सरकार के पास है। ये चंद लोग हैं जो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश से निकल के आगे आ रहे हैं।
नहीं, इस तरह का नहीं है और ये तो पूर्ण रूप से गलत सरकार रूमर फैला रही है। वो तो रूमर ये भी फैला रही कि इसमें खालिस्तान समर्थक भी आ रहे हैं। तो जो संगठन आ जा रहे हैं इस पे ये एलिगेशन लगा के ये करके और इसको दूसरे तरीके का मोड़ ये देना चाहते हैं। उस तरह की ना यहाँ पे बात है, किसान अपनी बात कहने आया है, किसान की बात इनको सुननी पड़ेगी और नहीं तो आंदोलन झेलने पड़ेंगे।
नहीं, वो जानते हैं ना, राजनीतिक दल भी जानते हैं कि किसान कोई वोट बैंक नहीं है, वो हिंदू मुस्लिम जातियों में बटा हुआ है, तो इसका फायदा वो ले लेते हैं, तो उसमें बुराई क्या है?
नहीं, वो तो उन्होंने बांट दिया ना, किसान तो इकट्ठा था, बांट दिया।
तो वो ठीक, वो तो बिल्कुल वही मैं कह रहा हूँ राकेश जी, वो तो राजनीतिक लोग हैं, वो तो बांट के अपने उल, अपना उल्लू सीधा कर लेंगे। आप किसानों को एक मंच पे क्यों नहीं ला पा रहे हैं? किसानों को इतना सशक्त वोट बैंक क्यों नहीं बना पा रहे हैं कि सरकार उनके आगे गिर जाए, उनके आगे घुटने टेके?
देखो, जब तक पॉलिसी नहीं बनेगी, पॉलिसी बनेगी आंदोलन से। हम दूसरी सरकार को ले आए तो वो भी वही होगी, क्योंकि पॉलिसी तो सरकारों की एक है। पॉलिसी में चेंजिंग होगा तो होगा आंदोलन से। ये आ गया है ना, किसान आ गए है ना चारों तरफ से। ये तो अगर ट्रेन चल जाती तो लोग पूरे देश का किसान दिल्ली में होता। ये तो इनको कोरोना बचा गया इनको सरकार को, नहीं तो ठीक था। और जो टाइम था वो थोड़ा सा एक महीने लेट शुरू कर दिया।
देखिए, ये तो आप मानेंगे ना कि कोरोना एक महामारी है, इसके बीच में इतना बड़ा आंदोलन, सोशल डिस्टेंसिंग होने लगी, सरकार को किसानों की ये भी तो चिंता है। वो कह रहे हैं कि ठीक है बुराड़ी में दे देंगे, आपको रोका नहीं, उन्होंने परमिशन भी दे दी दिल्ली जाने की। अब तो आप उनकी बात मानेंगे, आप तो सरकार के आगे।
तो मान रहे हैं ना, सरकार की बात मान तो रहे, दिल्ली में बैठ तो गए, अब आगे थोड़ा जहां तक दिया है उनका इंतजार करेंगे, उसके बाद में
नहीं, अभी तो आप कह रहे हैं हम जंतर मंतर भी जाना चाह रहे हैं।
चले जाएंगे लोग। जंतर मंतर भी घूमना चाहिए, तो देश की राजधानी है, जब देखना चाहिए सब लोगों को।
और जो कोरोना का जहाँ तक बात करते हैं, कोरोना से बड़ा भ्रष्टाचार पूरे दुनिया में कहीं नहीं होगा। जब ये खुलेगा, सारे पैसे कोरोना के माध्यम से कहाँ खपत होगी उसका पता नहीं चल रहा। क्या किसी को दवाई दी, क्या किसी का हॉस्पिटल में फ्री इलाज हुआ, कोरोना के नाम पे कहाँ पैसे जा रहे हैं, संसाधन सारे कहाँ लग रहे हैं, सब कुछ बंद होकर कह लगे सब कोरोना में चलेगा। भाई कहाँ चला गया वो?
राकेश जी, किसानों के लिए जब कानून बनता है, किसानों की जो पॉलिसीज होती हैं उसको लेकर के जब फ़सल बीमा एक योजना सरकार ने शुरू की, इक्कीस हजार करोड़ का फायदा हो जाता है बीमा बीमा कंपनियों को, किसानों को नहीं होता है। आप उस पर आंदोलन नहीं करते हैं तो कैसे पॉलिसी बदलेगी?
नहीं नहीं, उस पर आंदोलन हुए हैं और उस आंदोलन में चेंजिंग हुआ है। फसल बीमा योजना प्रधानमंत्री की एक योजना थी, हमने उस टाइम से ही उसको कह रहे थे और पहले साल ही हमने गन्ने को कुछ फसलों को उससे निकलवाया और वो बातचीत के माध्यम से निकला, आंदोलन भी उस पर हुए और गन्ने को उन्होंने बाहर निकालना। फिर हमने कहा कि भाई इसमें ये ये खामियां हैं, आप इसको संशोधन करें। तो उसको संशोधन करने में तीन साल लगे। अब उसमें पिछले साल कुछ संशोधन उसमें हो गए हैं, फसल बीमा योजना में पूर्ण रूप से संशोधन हुए हैं उसमें।
अगर आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूं कि राकेश जी, इस समय सबसे ज्वलंत, सबसे बड़ा मुद्दा किसान के सामने क्या है और अब आपकी अगला कदम क्या होने वाला है?
सबसे बड़ा मुद्दा पूरे देश के सामने ये कि जो फसलों के रेट भारत सरकार ने तय कर रखे हैं, जिन फसलों के रेट तय नहीं हुए उनके भी फसलों के रेट तय करने पड़ेंगे। जैसे दूध का है तो दूध का भी रेट तय करना पड़ेगा। कोल्ड ड्रिंक महंगे रेट में बिकेगी, दूध बाईस रुपये बिकेगा और कोल्ड ड्रिंक अड़तालीस रुपये बिकेगी, तो एक रेट तय करना पड़ेगा कि ये मिनिमम रेट है, इससे कम पे दूध की खरीद नहीं होगी। ये रेट तय करने पड़ेंगे। वेजिटेबल्स के भी तय करने पड़ेंगे कि एक दिन में जो मार्केट ऊपर नीचे होते हैं उसके भी रेट तय करने पड़ेंगे। और जो फसलों के रेट तय हैं उसके कम पे खरीद ना हो, ये कानून देश में बनाना पड़ेगा। ये एक पूरे देश की एक बड़ी समस्या है, उसी से ही किसान कुछ बच सकता है।
बहुत बहुत जनतंत्र टीवी से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे राकेश टिकैत जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि कृषि उत्पादों को लेकर के अगर एमएसपी तय हो जाती है तो इनकी बहुत बड़ी समस्या का समाधान हो जाएगा।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.